नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
चुनाव आयोग ने ममता बनर्जी पर लगाया बैन। तृणमूल सुप्रीमो ममता बनर्जी एवं पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के खिलाफ चुनाव आयोग ने सख्त कार्रवाई की है। ममता बनर्जी अब 24 घंटे तक प्रचार नहीं कर पाएंगी। आयोग के इस फैसले के खिलाफ ममता बनर्जी ने धरना देने की घोषणा कर दी है। बता दें, टीएमसी सुप्रीमो ने कहा है कि 13 अप्रैल को वह कोलकाता में गांधी मूर्ति के पास धरना देंगी। चुनाव आयोग की इस कार्रवाई के बाद ममता बनर्जी 12 अप्रैल की रात 8 बजे से 13 अप्रैल की रात 8 बजे तक किसी चुनावी कार्यक्रम में भाषण नहीं दे पाएंगी। मौसम विभाग के अनुसार मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में निम्न दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। मौसम विभाग के अनुसार 13 और 14 अप्रैल को आकाश साफ रहेगा, जिससे अधिकतम तापमान में 2 से 3 डिग्री की वृद्धि हो सकती है। वहीं 15 अप्रैल को झारखंड के कई हिस्सों में बारिश की भी संभावना है। बता दें, 16 को बादल छाए रहने व 17 से तापमान में वृद्धि होने की उम्मीद है। विद्यार्थियों के लिए दूरदर्शन पर फिर से शुरू होगी ऑनलाइन कक्षाएं। राज्य के सरकारी विद्यालयों के बच्चों के लिए एक बार फिर से दूरदर्शन पर कक्षा शुरू की जाएगी। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इस संबंध में जल्द ही दूरदर्शन के अधिकारियों के साथ विभाग के पदाधिकारियों की बातचीत होगी। प्रतिदिन तीन घंटे कक्षा का संचालन किया जाएगा। बता दें, कक्षा का संचालन बारहवीं तक के विद्यार्थियों के लिए होगा। झारखंड में संपूर्ण लॉकडाउन पर मंत्री बोले। राज्य के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि पिछले वर्ष कोरोना संक्रमण के दौर के बाद किसी तरह राज्य खड़ा हो रहा है। संसाधन बढ़ाने के उपाय किए गए थे। 18 मार्च तक राज्य की स्थिति ठीक थी, लेकिन उसके बाद दूसरी लहर और भी भयावह तरीके से सामने आई है। पिछले साल जिन जिलों और कस्बों में कोरोना का प्रकोप नहीं था, वहां भी मामले सामने आ रहे हैं। राज्य सरकार महसूस कर रही है कि इसके लिए बड़े पैमाने पर तैयारी की जरूरत होगी। राज्य सरकार अकेले इस चुनौती से नहीं लड़ सकती है। केंद्र से विशेष पैकेज की मांग की जाएगी। कोरोना वैक्सीन का असर। कोरोना के वर्तमान संक्रमण की भयावह के बीच यह राहत की खबर है कि कोरोना टीका असर कर रहा है। इसके दोनों डोज लेने वाले मरीजों में मौत का खतरा काफ़ी कम हो गया है। राज्य में कोरोना की दूसरी लहर में हो रही मौत के आंकड़े इसे पुष्टि कर रहे हैं। बता दें, चिकित्सक विशेषज्ञों का भी मानना है कि एक तो टीका लेने वाले संक्रमित कम हो रहे हैं, वहीं दूसरे गिने चुने के संक्रमण हो जाने के बाद कम से कम उनकी मौत नहीं हो रही है। होमगार्ड के लिए खुशखबरी। राज्य सरकार के सभी विभागों में निजी सुरक्षा गार्ड नहीं होंगे, इनके स्थान पर गृह रक्षकों को लगाया जाएगा। मुख्यमंत्री Hemant Soren के निर्देश पर राज्य सरकार की गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया है। गृह विभाग ने सरकार के इस आदेश से सभी अपर मुख्य सचिव, सभी प्रधान सचिव, सचिव, सभी विभागाध्यक्ष, सभी आयुक्त, उपायुक्तों को अवगत करा दिया है।
जारी आदेश में कहा गया है कि राज्य सरकार ने निर्णय लिया है कि राज्य सरकार के किसी भी विभाग में सुरक्षा कार्य के लिए निजी सुरक्षा गार्ड को नहीं लगाया जाएगा। गौरतलब है कि राज्य के गृह रक्षकों ने पिछले दिनों जोरदार आंदोलन किया था। झारखंड के मधुपुर में आज तेजस्वी यादव। बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव मधुपुर विधानसभा उपचुनाव में मंगलवार को दो चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। उनकी दोनों सभाएँ मधुपुर विधानसभा क्षेत्र के बुढ़ई और पथरोल में प्रस्तावित है। वे महागठबंधन से झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रत्याशी हफीजुल हसन के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। लॉकडाउन की आशंका से घर लौट रहे प्रवासी श्रमिक। श्रमिकों का मुंबई समेत अन्य महानगरों से घर वापसी का सिलसिला शुरू हो गया है। बता दें, मुंबई में जॉब करने वाले लोग और श्रमिक लॉकडाउन की आशंका से डरे हुए हैं और इसी वजह से यह लोग घर वापसी कर रहे हैं। मुंबई के लोकमान्य तिलक टर्मिनस से एलटीटी रांची स्पेशल ट्रेन से रविवार को दोपहर बाद रांची रेलवे स्टेशन पहुँचे। मुसाफिरों ने मुंबई में कोरोना महामारी के चलते उपजे माहौल की जानकारी दी और बताया कि कई लोगों का काम बंद हो चुका है। नाइट कर्फ्यू के चलते काम प्रभावित हुआ है। यही नहीं, उन लोगों को आशंका है कि आगे लॉकडाउन लग सकता है। अगले दस दिन में दोगुने होंगे कोरोना पॉजिटिव। झारखंड में बेतहाशा बढ़ रहे कोरोना वायरस संक्रमण से स्वास्थ्य विभाग असहज हो रहा है। बता दें, राज्य में जिस रफ्तार से कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ रहा है और जिस गति से संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ रही है, उससे अगले दस दिनों में राज्य में कोरोना के सक्रिय मामले की संख्या बढ़कर दोगुनी हो जाएगी। स्वास्थ्य विभाग ने यह अनुमान लगाया है। झारखंड में दो हज़ार तीन सौ छियासठ नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो बोकारो से इक्यानवे, चतरा पच्चीस, देवघर नवासी, धनबाद चौंसठ, दुमका पचास, पूर्वी सिंहभूम तीन सौ सत्तर, गढ़वा अट्ठाईस, गिरिडीह उनतीस, गोड्डा चौबीस, गुमला चौवन, हजारीबाग तिरानवे, जामताड़ा चौवालीस, खूंटी एक सौ छः, कोडरमा एक सौ पच्चीस, लातेहार तिरपन, लोहरदगा उन्नीस, पाकुड़ चौदह, पलामू अड़तीस, रामगढ़ एक सौ बयालीस, रांची सात सौ सतासी, साहिबगंज उनसठ, सरायकेला नौ, सिमडेगा उन्नीस, पश्चिमी सिंहभूम से चौंतीस मरीज मिले हैं। झारखंड में उन्नीस की मृत्यु हुई है, जो रांची से आठ, धनबाद से आठ, पूर्वी सिंहभूम दो, लोहरदगा से एक मरीज शामिल हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या बारह सौ बत्तीस है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पंद्रह हज़ार तीन सौ तैंतालीस है। भारत में एक लाख साठ हज़ार छः सौ चौरानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख इकहत्तर हज़ार नवासी है, वहीं कुल एक्टिव केस बारह लाख अंठावन हज़ार नौ सौ छः है। बता दें, भारत में छियानवे हज़ार सात सौ सत्ताईस मरीज स्वस्थ हुए हैं, वहीं झारखंड में नौ सौ सैंतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड के सभी निजी अस्पताल 50 प्रतिशत बेड कोरोना मरीजों के लिए रखेंगे सुरक्षित। झारखंड के सभी निजी अस्पतालों में अब 50 फीसद बेड कोरोना मरीज के लिए सुरक्षित रहेंगे। बता दें, सोमवार को स्वास्थ्य सचिव के के सोन ने सभी जिलों के उपायुक्तों को इससे संबंधित आदेश दे दिया है। बता दें कि इससे पहले सभी अस्पतालों में कोरोना मरीजों के लिए 25 फीसद बेड सुरक्षित करने का था आदेश, जिसे बढ़ाकर अब 50 फीसद कर दिया गया है। सर्दी, खांसी व बुखार है तो तत्काल डॉक्टर की ले सलाह। राजधानी रांची में कोरोना के बढ़ते मामले के प्रति चिकित्सकों ने लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी है। कहा गया है कि कोरोना के साथ साथ मौसमी बदलाव के कारण भी सर्दी, खांसी, बुखार जैसी बीमारियाँ हो रही है। ऐसे में लापरवाही भारी पड़ सकती है। अगर इन बीमारियों के लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो तत्काल चिकित्सकों से सलाह ले। 30 अप्रैल तक बंद ही रहेंगे स्कूल कॉलेज। हजारीबाग में बीते दिन कोचिंग सेंटर के छात्रों के उपद्रव और हंगामा के बाद झारखंड में शासन प्रशासन अलर्ट मोड में आ गया है। बता दें, सरकार की कोविड गाइडलाइन के अनुपालन के लिए सभी जिलों में अफसरों को सख्त हिदायत दी गई है। इससे पहले राज्य में बेतहाशा बढ़ रहे कोरोना वायरस संक्रमण पर नियंत्रण के लिए मुख्यमंत्री Hemant Soren ने 30 अप्रैल तक सभी school, college, coaching, gym, park, swimming pool को बंद कर दिया था। इसके साथ ही मेला, प्रदर्शनी व जुलूस पर प्रतिबंध लगाया गया। बता दें, राज्य सरकार की उच्च स्तरीय समिति ने प्रदेश के सभी 24 जिलों में धारा 144 के तहत निषेधाज्ञा लागू करते हुए रात आठ बजे के बाद तमाम प्रतिष्ठान, मार्केट और दुकान बंद करने का आदेश दिया था। वेंटिलेटर बढ़ाने का निर्देश। कोरोना के तेजी से बढ़ते मामलों और राज्य के हालात को लेकर सरकार की ओर से लगातार समीक्षा की जा रही है। बता दें, मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने स्वास्थ्य सचिव के के सोन के साथ राज्य के उपायुक्तों संग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक करके कई महत्वपूर्ण निर्देश दिए। मुख्य सचिव ने उपायुक्तों को निर्देश दिया है कि वह अपने जिलों के सभी अस्पताल प्रबंधकों के साथ समन्वय कर यह सुनिश्चित कराए कि कोरोना के गंभीर मरीजों को प्राथमिकता के साथ आईसीयू में भर्ती कराया जाए। जिन मरीजों की रिपोर्ट पॉजिटिव है लेकिन वह गंभीर नहीं है, उन्हें सामान्य वार्ड में भर्ती किया जाए। सरकारी दफ्तरों में 50 प्रतिशत रोस्टर व्यवस्था लागू करने पर बनी सहमति। राज्य के सचिवालय सहित तमाम सरकारी दफ्तरों में पदाधिकारियों और कर्मियों में कोरोना संक्रमण के मामले बढ़ने से चिंता गहरा गई है। सूत्रों के अनुसार सचिवालय सेवा संघ की मांग को गंभीरता से लेते हुए राज्य के सरकारी दफ्तरों में 50 प्रतिशत उपस्थिति के साथ रोस्टर व्यवस्था लागू करने पर सहमति बन गई है। बता दें, इस संबंध में जल्द आदेश निकाला जाएगा। सूत्रों के अनुसार अवर सचिव के ऊपर के पदाधिकारियों की शत प्रतिशत उपस्थिति रखी जा सकती है।
संक्रमित विद्यार्थी बाद में भी प्रैक्टिकल परीक्षा में हो सकते हैं शामिल। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक बोर्ड के दसवीं और बारहवीं के परीक्षार्थियों की प्रैक्टिकल परीक्षा शुरू हो चुकी है। बता दें, कई विद्यार्थी कोरोना संक्रमित होने की वजह से परीक्षा में शामिल नहीं हो पा रहे हैं। ऐसे विद्यार्थियों को ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, वे बाद में भी प्रैक्टिकल परीक्षा दे सकते हैं। बता दें, जैक की ओर से उनके लिए उचित व्यवस्था किए जाने पर विचार किया जा रहा है। हालांकि इस संबंध में अंतिम निर्णय जैक की परीक्षा समिति ही लेगी। धन्यवाद।